आप सभी का सौगत है सोनरिका प्राइवेट आई टी आई के यूटूब चैनल में आज के इस क्लास ममलोग एलेक्ट्रीसियन के दस महत्पुन प्रसनों पे बात करेंगे जो आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुती महत्पुन होगा आज का हमारा पहला प्रसन है शिलीकन सामगरी में रोधी का बोल्टीज का कारण क्या है जो सिलीकन सेमीकंडक्टर होते है उनके बेरियर बोल्टी ज़्यादा होने का क्या कारण है चार आपसन है पहला लोग एटोमिक नंबर दूसरा तो इस प्रस्ण का सही जवाब होगा option A लोवर एटोमिक नंबर सिलिकन और जर्मिनियम ये दोनों semiconductor material का जाता तोर परियूग क्या जाता है सिलिकन का barrier voltage 0.6V से लेके 0.7V के बीच में होता है और जर्मिनियम का barrier voltage 0.3V से लेके 0.35V के बीच में होता है बढ़ते हम लोग next question के तरफ रिवर्स bias diode में चोड़ी बाधा का कारण क्या है जब diode को reverse bias connect किया जाता है तो उसका barrier की मोटाई बढ़ जाता है इसका मुख्य कारण क्या है ये प्रस्ण में है option A, minority carrier in two material are neutralized option B, neutron in N material is drifted to positive terminal option C, hole in P material attract to negative terminal option D, eloktones and hole are attract toward supply terminal diode को हम लोग दो परकार से connect कर सकते हैं पहला forward bias और दूसरा reverse bias जब diode को हम लोग reverse bias में connect करता है तो इसका barrier की मोटाई बढ़ जाता है इसका मुख्य कारण है eloktones and hole are attract toward supply terminal eloktones and hole supply terminal की और अकरसित हो जाने की बज़े से reverse bias में barrier मोटा हो जाता है ऐसे तो diode को हम लोग दो परकार से connect कर सकते हैं forward और reverse जब forward bias में diode को connect करते हैं तो diode का P side positive terminal से जुड़ा होता और diode का N side negative terminal से तो ही अगर diode को हम लोग reverse bias connect करना चाहते हैं तो diode का P terminal को supply का negative terminal से connect करना पड़ेगा और diode का N terminal को supply के positive terminal से connect करना पड़ेगा तो इस परसन का सही जवाब हो तो option D next question है सत्य तालिका में किस logic gate को दर्साया गया है यहाँ पे एक truth table दिया गया है और truth table से पहचानना है यह कौन सी logic gate का होता है तीन परकार के basic logic gate होते end gate, or gate, not gate option A, or gate or gate का जो truth table होता है उसमें option A और option B या फिर ऐसे कह सकते हैं दोनों input प्लस में होता है not gate का जो output होता है वो input का reverse होता है अगर 1 रहेगा तो output में मिलेगा 0 अगर input में 0 रहेगा तो output मिलेगा 1 opposite होता है इसी परकार से जो end gate होते हैं end gate में multiply होता है तो अगर इस truth table को हम लोग ध्यान से देखें 00 multiply करने से 0 आता है 100 0010 111 तो यह truth table है end gate का क्योंकि यहां पे multiply होड़ा तो इस हिसाब से इस प्रस्न का सही जवाबों का option C यह end gate है next question है which is the main application of SCR SCR का मुख्य अनुपर्योग कहां पे किया जाता है यह प्रस्न में है amplifier, oscillator, multivibrator और option D speed control of motor SCR का पूरा नाम है silicon control rectifier इसका पर्योग जादा तर motor की गती को control करने के लिए किया जाता है motor, fan का अगर speed को control करना है तो उसके लिए हम लोग SCR का पर्योग करते हैं तो इस प्रस्न का सही जवाब होगा option D transistor circuit में function का परकार क्या है यहाँ पे एक transistor दसाया गया और transistor में पहचानना है इसका किस function के लिए use करते हैं switching, oscillator, modulation और amplifier transistor दो परकार के होते हैं PNP transistor और NPN transistor दोनों के ही तीन टर्मिनल होते हैं collector, emitter और base यह जो आपको diagram देख़ा transistor का यह transistor को हम लोग PNP transistor बोलते हैं क्योंकि PNP transistor में जो तीर का निसान है वो अंदर की तरफ जाता है वही पर हम लोग बात करें NPN transistor में तो NPN transistor में यह जो emitter में तीर बना है यह बाहर की तरफ होता है तो इस परकार से हम लोग आसानी से पहचान सकते हैं कौन सा PNP transistor और कौन सा NPN transistor है तो इस प्रस्ण का सही जबाब होगा option A सूचिंग transistor का यहाँ पे जो function है वो सूचिंग function है बढ़ते हम लोग next question की तरफ question है amplifier circuit में negative feedback की आवश सकता क्यों है जब हम लोग amplifier circuit को बनाते हैं वहाँ पे negative feedback की क्यों आवश सकता पड़ता है यह प्रस्णम है option A to reduce the distortion option B to increase the amplification factor C to increase the output voltage gain or option D to increase the output current gain amplifier circuit में negative feedback लगाने का मुख्य उद्देश्य होता है to reduce the distortion distortion को कम करने के लिए हम लोग amplifier circuit में feedback का परियोग करते हैं तो इस प्रस्णम का सही जबाब होग option A next question है इस प्रस्णम का सही जबाब होगा option C यह नोर गेट का truth table है नोर गेट को बनाने के लिए दो basic gate की आवश सकता होता है पहला not gate और दूसरा और gate बढ़ते हैं next question के तरफ question है जर्मिनियम की तुलना में silicon दोरा अधिकान्स अर्द चालक उपकरन क्यों बनाया जाते हैं जो भी semiconductor device है वो silicon का ही बनाया जाता है जर्मिनियम का क्यों नहीं बनाया जाता है ये प्रस्न में है इस प्रस्न का सही जबाब है option A high barrier voltage silicon का barrier voltage germanium के comparison में ज़्यादा होता है silicon का barrier voltage 0.6 से लेके 0.7 के बीच होता है ओहीं germanium की बात करें तो इसका barrier voltage 0.3 से लेके 0.35 बोल्ट के बीच में होता है next question है What is the main application of a field effect transistor FET का मुख्य अनुपर्योग क्या है ये प्रस्न में थोड़ा बात कर लेते है FET होता क्या है FET का पूरा नाम field effect transistor है ये दो परकार के होते हैं पहला P channel FET और दूसरा N channel FET इनमें तीन terminal होते हैं terminal का नाम है source, drain और gate FET का जो मुख्य अनुपर्योग है वो किया जाता है voltage control device में अगर voltage को control करना है तो उसके लिए हम लोग FET का ही पर्योग करते हैं इस प्रस्न का सही जबाब होगा option A ये आज का हमारा आखरी प्रस्न है What is the main function of unigensen transistor UGT का पूरा नाम है unigensen transistor main function क्या है? unigensen transistor का ये प्रस्न में है option A relaxation oscillator option B broadcast transmitter option C loud speaker amplifier option D microphone input device तो इस प्रस्न का सही जबाब होगा UGT का मुख्य कारी होता है relaxation oscillator के रूप में जो जो अचे जबपन होगा जब उड़ोग्यक